Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और Winter special recipe जो बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी है और बहुत कम Ingredients का इस्तेमाल करके कुछ ही मिनटों में ये डिश बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो methi ki sabji बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक मीडियम साइज़ का methi का बंच ले लिया और उसमें से हमने इसके सारे पत्ते अलग कर लिए। इसे हमने पानी से अच्छी तरह धो लिया है और सुखा लिया है। अब हम इसे बारीक काट लेंगे। और यहाँ पर पैन में तीन tbsp तेल गरम करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो tbsp बारीक कटा हुआ लहसुन। क्योंकि ये lasooni methi है तो इसमें लहसुन की क्वांटिटी हम थोड़ी ज़्यादा रखेंगे। और इसे तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। इस सब्ज़ी को और भी मज़ेदार बनाने के लिए आप यहाँ पर तेल की जगह देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से लहसुन का कलर गोल्डन ब्राउन होने लगे तब तक हमने इसे तेल में फ्राई कर लिया और अब हम इसे निकाल लेंगे। तो लहसुन को फ्राई करके तेल में से निकाल लिया है और तेल ऑलरेडी गर्म है तो इसमें हम एक चौथाई टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे। जीरा चटकने के बाद इसमें ऐड करेंगे चार छोटी हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को इस तरह से बारीक काट लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे methi, जो हमने बारीक काट कर रखी हुई है। और methi को हम तेल में एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। तो देखिए दो मिनट तक हमने इसे हाई फ्लेम पर तेल में फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये थोड़ी सॉफ्ट होने लगी है। तो इस स्टेज पर हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। तो नमक हमने यहाँ पर लिया है एक चौथाई टीस्पून, या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। और दो चुटकी हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका पानी सूखने तक हम इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे। Methi की इस सब्ज़ी को हम कवर करके नहीं पकाएंगे, इस तरह से खुले में पकाएंगे ताकि इसका जो हरा रंग है वो बरकरार रहे। तो देखिए हमने सब्ज़ी को लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लिया है। इसका पानी भी ड्राई होने लगा है। तो इस स्टेज पर एक बार इसे चला लेंगे और हमने जो लहसुन फ्राई करके रखे हुए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। सो फ्रेंड्स, methi ki sabji आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन इस तरह से बेसिक Ingredients का इस्तेमाल करके झटपट बहुत ही आसानी से methi ki sabji बनकर तैयार हो जाती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी।
तो हमने इसमें लहसुन ऐड करने के बाद दो मिनट तक और पका लिया। साथ ही में सब्ज़ी बनकर तैयार है। एक टीस्पून देसी घी ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे और सर्व कर लेंगे। आपको हमारी Winter special हेल्दी और टेस्टी methi ki sabji की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही हेल्दी, टेस्टी और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।